ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं क्रॉस फायर और हमारे संग मौजूद हैं शांता कुमार जी। शांता कुमार जी, बात बार बार आती है निकल के, महँगाई कैसे कम होगी और महँगाई को कम करने के साथ साथ आप सार्वजनिक वितरण प्रणाली को कैसे बेहतर करेंगे, क्योंकि आप पहले कैबिनेट में मंत्री रहे हैं और आप इन चीजों को समझते हैं। खाद्य आपूर्ति और कंज्यूमर अफेयर्स आपके पास रहा था, तो कैसे करेगी ये सरकार?
देखिए, उसमें एक तो बात यह है कि आ, कुछ ऐसे कारण है जिसके कारण एकदम महँगाई दूर नहीं हो रही। कुछ तो विदेश में जहाँ तेल पैदा होता है उनके संकट हुए, तेल महँगा हो गया, तेल महँगा होगा तो सब कुछ महँगा होगा। कुछ थोड़ा मानसून भी थोड़ा नाराज़ हो गया। अटल जी के समय इस प्रकार की परिस्थिति कोई प्रतिकूल नहीं थी, सब लगभग अनुकूल थी। फिर विरासत में हमको खजाना खाली मिला, भ्रष्ट तंत्र मिला, आर्थिक परिस्थिति बिल्कुल इस प्रकार अस्त व्यस्त मिली, उसको संभालने में समय लगेगा।
आपको कैसे लगता है कि आप कैबिनेट के बाहर, मुरली मनोहर जोशी कैबिनेट के बाहर, लाल कृष्ण आडवाणी कैबिनेट के बाहर, आप तीनों अटल जी के साथी हैं, एक बुजुर्ग की जरूरत तो है ना जो इनको बता सके। ये कहा जाता है कि कैबिनेट में जो फैसले लेने होते हैं उनके दूरगामी परिणामों के ऊपर कौन विचार करेगा। आप तुरंत तो फैसला ले लेंगे, लेकिन आप लोगों ने इस देश का वो वक्त भी देखा है जब इमरजेंसी लगी, जब इस देश ने तीन-तीन लड़ाइयां लड़ी, तो उन चीजों को देखते हुए और तमाम दंगे भी आप लोगों ने देखे हैं, तो इसके लिए आपको नहीं लगता एक शख्स ऐसा होना चाहिए?
नहीं, देखिए, मैंने ये कहा ना कि ये तो विशेषाधिकार उनका है, हम तो पार्टी के सिपाही हैं, जो भी काम पार्टी हमको देगी वो हम करेंगे, निर्णय उनको करना है। लेकिन हम सलाह अब भी दे रहे हैं, पार्टी में हैं, लोकसभा के अंदर हैं, तो इस संबंध में मुझे इतना ही कहना है कि हमारा जो कंट्रीब्यूशन है वो बंद नहीं होगा और हम, मैं मंत्रियों को मिलता रहता हूँ, मेरी बातचीत होती रहती है और जो भी मुझको ठीक बात लगती है वो संबंधित मंत्री को मैं कहता रहता हूँ।
आपको अभी देखने में आया उपचुनाव हुए उत्तराखंड के अंदर, तीन सीट आप हार गए। जब आप समझते हैं, आप पहाड़ को समझते हैं, आप हिमाचल को समझते हैं, आप उत्तराखंड को समझते हैं, ऐसी क्या बात हुई कि दो महीने के अंदर आप तीन सीट हार गए?
देखिए, ऐसा है कि इस बार चुनाव में जो उत्साह बना था लोगों का वो अभूतपूर्व था और आशाएँ भी आसमान पर थी, इसलिए बहुत जल्दी से जल्दी हमको कुछ परिणाम दिखाने आवश्यक होंगे, नहीं तो निराशा भी उतनी ही होगी, ये मैं समझता हूँ। मैं आपको बताऊं, मैं जब चुनाव परिणाम के बाद <clears throat> घर से चला तो हिमाचल प्रदेश में सबसे गरीब चंबा जिला है, तो गांव के एक हमारे कार्यकर्ता का मुझे फ़ोन आया कि जी चावल कब सस्ते होंगे, चीनी कब सस्ती होगी। मैंने कहा भी चुनाव परिणाम निकलने के बाद मैं तो अभी दिल्ली जा रहा हूँ। कहते दिल्ली नहीं, बता के जाओ चावल कब सस्ते होंगे। मैंने कहा ये सच्चा है।
इसके घर में दो वक्त की रोटी नहीं बनती, वो सच है। तो उत्तराखंड में जो हुआ है वो चिंता का विषय है और मैं स्वयं सोचता हूँ, मैं ये कह भी रहा हूँ कि हमको जल्दी परिणाम दिखाने का प्रयत्न करना चाहिए। आशाएं लोगों की आसमान पर हैं, परिस्थितियां बहुत विकट हैं, उनमें से रास्ता निकालने में कुछ समय लगेगा और जनता को थोड़ा सा समय तो इस नई सरकार को सारी परिस्थिति को संभालने में देना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल आप कह रहे हैं देना पड़, देना पड़ेगा, लेकिन चुनौती कितनी बड़ी है आपके सामने। अभी आपने अपना राष्ट्रीय अध्यक्ष बदल दिया, अमित शाह को आपने राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया, गुजरात से ही प्रधानमंत्री, गुजरात से ही पार्टी का अध्यक्ष। उसके बाद आपको हरियाणा का चुनाव सामने है, महाराष्ट्र का चुनाव है, जम्मू कश्मीर का चुनाव है, दिल्ली चुनाव के मुहाने पे खड़ी है। और जब तक आप इससे निपटेंगे तब तक आपके खिलाफ लामबंद होकर खड़े हैं बिहार में सारे के सारे समाजवादी। आप कैसे निपटेंगे?
नहीं, निपट लेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं, मैं, मैं कह रहा हूं कि चुनौती बहुत बड़ी है, इतनी बड़ी जीत हमको मिली, चुनौती भी उतनी ही बड़ी है, लेकिन निश्चित रूप से उसमें से रास्ता निकालने की कोशिश हो रही है। थोड़ा सा समय लगेगा, रास्ता निश्चित रूप से निकलेगा।
खास तौर पर जो युवा है देश का और महिलाएं, इन्होंने आपसे बहुत उम्मीदें की हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ये कहते हैं कि हमारी तरफ पार्टी कम देख रही है। हालांकि आपने ये काम तो कर दिया, ट्रांसपेरेंसी आपने दिखाई है कि अब एक युवा नेतृत्व तो है देश में, आप लोग के मुकाबले में नरेंद्र मोदी को आपने प्रधानमंत्री बनाया, इसी तरीके से पार्टी में आप अमित शाह को ले आए हैं। इनके लिए कितनी चुनौती, कितने पथरीली जमीन इस टाइम है जिसपे इन्हें काम करना है?
नहीं, देखिए, इस बार का जो बजट है उसमें ठीक दिशा देने की कोशिश की गई। सबसे बड़ी बात मैं समझता हूं कि बजट का मूल मंत्र है अंत्योदय। जो समाज के सबसे नीचे के लोग हैं उनका विकास जल्दी से जल्दी कैसा हो, इस दृष्टि से अधिकतर योजनाएं बनाई गई हैं। और महिलाओं के लिए, युवाओं के लिए भी योजनाएं, समय को तो थोड़ा लगेगा और उसके लिए मैं समझता हूं कि हमें सरकार को भी, पार्टी को भी अपनी गति थोड़ी और बढ़ाने की आवश्यकता। मैं यही कह रहा हूं कि गति और बढ़ाने की आवश्यकता है, अधिक देर लोग इंतज़ार नहीं करेंगे, क्योंकि हमने लोगों की आशाएं इतनी अधिक बढ़ा दी थी उस समय। लोगों को लगता था जो ही मंत्रिमंडल बनेगा ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। हालांकि नरेंद्र मोदी जी कहा करते थे 60 महीने हमें भी दो, उन्होंने 60 महीने की बात हमेशा कही थी।
आपकी प्रेरणा स्रोत रहे हैं स्वामी विवेकानंद। विवेकानंद जी की 150वीं जयंती चल रही है, नरेंद्र मोदी भी बहुत ज्यादा प्रभावित हैं। तो आपका नरेंद्र और विवेकानंद जी जो खुद नरेंद्र थे, ये दोनों नरेंद्र को जब आप देखते हैं तो आप अपने नरेंद्र को क्या समझाएंगे?
नहीं, मेरा तो स्वामी विवेकानंद एक क्रांतिकारी दूरदर्शी संन्यासी थे। विश्व में उस प्रकार का संन्यासी मेरे को ध्यान में नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह कि जिस व्यक्ति ने घर बार परिवार मोक्ष के लिए छोड़ दिया, उस व्यक्ति ने जब देश के लोगों की गरीबी देखी तो मोक्ष को भी छोड़ दिया और कन्याकुमारी की शिला पर ऐतिहासिक घोषणा की, हे प्रभु नहीं चाहिए मुझे मोक्ष, जब तक भारत का प्रत्येक व्यक्ति भरपेट भोजन नहीं कर लेता, मैं बार बार जन्म लूं, मातृभूमि की सेवा करूं। और स्वामी विवेकानंद ने भारत का जो धार्मिक चिंतन है उसको सत्य नारायण से उतार करके दरिद्र नारायण की तरफ प्रेरित किया और कहा, गांव का गरीब तुम्हारा भगवान है, उसकी सेवा सबसे बड़ी भगवान की पूजा है, देवी देवताओं को भूल जाओ। तो मैंने नरेंद्र मोदी जी से मिलने के बाद यही कहा था, मैंने कहा आपने नेता चुनने के बाद जो भाषण दिया उसे सबसे बढ़िया बात मुझे वो लगी जब आपने कहा हमारी सरकार देश के गरीबों को समर्पित होगी। स्वामी विवेकानंद का कहना माना होता तो आज देश में गरीबी ना होती, आर्थिक विषमता ना होती, आर्थिक विषमता ना होती तो अपराध ना होता, तो नक्सलवाद ना होता। तो सबसे बड़ी बात स्वामी विवेकानंद का संदेश यह है, आर्थिक विषमता दूर करो, सबसे गरीब आदमी की सबसे पहले चिंता करो। और मैंने ये भी कहा नरेंद्र मोदी जी को कि सबका विकास, मुझे सबका विकास केवल काफ़ी नहीं है, सबका विकास, लेकिन जो सबसे पीछे है, सबसे नीचे है, उसका विकास सबसे पहले, उसका विकास सबसे ज़्यादा, तभी आर्थिक विषमता दूर होगी। आर्थिक विषमता दूर होगी तभी देश में खुशहाली आएगी।
ये बातें सुनते सुनते आपको नहीं लगता कि हमारे कान पक गए हैं, लेकिन ये हो नहीं रहा है? ये बात हम सुनते चले आ रहे हैं सड़सठ साल से।
नहीं, नहीं, करने की कोशिश की गई है। मैं हिमाचल का मुख्यमंत्री सतहत्तर में बना, पहला काम किया अंत्योदय योजना शुरू की। महात्मा गांधी जी का शब्द है अंत्योदय। एक लाख सबसे गरीब चुने, सारी योजना उनकी ओर प्रवाहित की और एक साल में दस प्रतिशत लोग गरीबी की रेखा से ऊपर हो गए, एक नया पैसा खर्च किए बिना। मैंने जब प्लानिंग कमीशन को हैरान हो गए, कहते कैसे हुआ? मैंने कहा बहुत योजना है आपकी, लेकिन योजनाओं का लाभ ऊपर का व्यक्ति सबसे ज़्यादा उठाता है, नीचे के व्यक्ति तक योजना पहुंचती थी। मैंने कुछ नहीं किया। मैंने कहा ये एक लाख सबसे गरीब लोग हैं, हर योजना सबसे पहले इस गरीब को सर्व करेगी, फिर ऊपर जाएगी। तो मैं ये कह रहा हूं, अच्छा मैं हिमाचल में करके दिखाया, राजस्थान में अंत्योदय योजना शुरू की, हमने करके दिखाया। मैं देश का खाद्य मंत्री बना, अंत्योदय अन्न योजना शुरू की, करोड़ों गरीबों को 35 किलो अनाज दो रुपये तीन रुपये, इतना ही नहीं, मैंने जब आपसे बात की कि अटल जी बड़े संवेदनशील थे, मैं आपको बताऊं कि मैं, मैंने, मैंने जब पढ़ा कि सैंपल सर्वे के अंदर कि देश में 26 करोड़ गरीब हैं, लेकिन 5 करोड़ गरीब ऐसे हैं जो रात को भूखे पेट सोते हैं, तो मुझे नींद नहीं आई, मुझे खाना खाना मुश्किल हो गया। अटल के पास गया, मैंने कहा अटल जी 5 करोड़ गरीब और मेरे पास अन्न रखने को जगह नहीं, मैं फूड मिनिस्टर था तब। कहने लगे क्या चाहते हो? मैंने कहा योजना बनाई है, अंत्योदय अन्न योजना बनाई, लेकिन आर्थिक अभाव के कारण 3 बार कैबिनेट में मेरी योजना आई, स्वीकार नहीं हो सकी। मैं बहुत परेशान था उन दिनों। तो 25 दिसंबर अटल जी का जन्मदिन, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का शुभारंभ हो रहा है। 3 दिन पहले मुझे ख्याल है, मैंने अखबार में खबर पढ़ी कि काला हांडी में 3 लोग भूखमरी से मर गए। अटल जी के पास गया, खबर सामने रखी, मैंने कहा अटल जी क्षमा करना, आप और मैं मुझे अपराधी लग रहे हैं। कहने लगे क्या मतलब तेरा? मैंने कहा आप प्रधानमंत्री, मैं खाद्य मंत्री, अन्न के भंडार भरे पड़े और ये लोग भूखमरी से मर रहे हैं। कहते क्या चाहते हो? मैंने कहा मैं 3 महीने से अपनी योजना लागू करने की बात कर रहा हूं। 2 मिनट चुप रहे, आंखें सजल होगी। कहते क्या? मैंने कहा जी परसों आपके जन्मदिन पे इस योजना को भी शुरू कर दीजिए, कर दो। फिर कहने लगे लेकिन मंत्रिमंडल की स्वीकृति। मैंने कहा बाद में हो जाएगी, आप प्रधानमंत्री हैं। 3 दिन के नोटिस पर उसी दिन अंत्योदय अन्न योजना शुरू हो गई। अगर कोई और प्रधानमंत्री होता जो संवेदनशील ना होता, योजना शुरू ना हुई होती। और देश के करोड़ों गरीब लोगों को 2 रुपये 3 रुपये, और उसके बाद मुझे कुछ लोगों ने कहा बहुत बढ़िया योजना है, लेकिन आपको एक बात पता नहीं। मैंने कहा क्या? कि इस देश में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो 2 रुपये 3 रुपये भी खरीद नहीं सकते। मैं फिर गया अटल जी के पास और हमने अन्नपूर्णा योजना शुरू की कि ऐसे परिवारों को 10 किलो अनाज बिल्कुल मुफ्त हर महीने दिया जाएगा। तो आप ये नहीं कह सकते कि हुआ नहीं है। स्वामी विवेकानंद के संदेश को व्यवहार में लाने की कोशिश हमको करने का मौका मिला, सौभाग्य मिला। अब वो और ज़्यादा मौका मिला है। और मैं समझता हूँ इस देश की भूख को, भूखमरी को, गरीबी को अगर हम दूर नहीं करते तो स्वामी विवेकानंद की जयंती मनाने का कोई अधिकार इस देश को नहीं है।
एक सवाल और है मेरा, इस टाइम एक और चीज पैदा हुई है इस देश के अंदर, शिरोमणि प्रबंधक गुरुद्वारा कमेटी आपको देखना है, आप पंजाब के प्रभारी हैं और कहा जा रहा है हरियाणा को अलग से गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी चाहिए। इसको जब आप देखते हैं तो आपको क्या लगता है, ये क्या जरूरी है?
नहीं, देखिए एक नई परिस्थिति पैदा हुई है कि हरियाणा ने कानून बना लिया, उसको कानून का रूप मिल गया, लेकिन अकाली दल और पंजाब का जो कुल मिलाकर सिख समुदाय है वो उसको नहीं चाहता। तो उसमें हमारी कोशिश ये है, मैंने तो प्रकाश सिंह बादल जी से प्रार्थना की थी कि आप आंदोलन के रास्ते पर बच जाइए, उसका नुकसान सबको होगा। मुझे खुशी है कि उन्होंने उस बात को स्वीकार किया। अब हमारा कहना तो यह है कि सिख समुदाय के जो बुद्धिजीवी हैं वो बैठे, विचार करें, कोई रास्ता निकालें।
और मुझे विश्वास है कि सिख समुदाय में बहुत अधिक अच्छे बुद्धिजीवी लोग हैं, इस दिशा में प्रयत्न चल रहा है और मुझे लगता है कि बुद्धिजीवी बैठेंगे और समुदाय जो है परस्पर आपस में बैठकर सलाह मशवरे से, सहमति से इसका कोई ना कोई हल अवश्य निकालेगा।
सीधे तौर पर कहना है शांता कुमार जी का कि देश को अभी शांति से काम लेना होगा। मौका देश ने दिया है, हम एक बार फिर से बेहतर काम करके दिखाएँगे और जरूरत पड़ने पर हम लगातार प्रधानमंत्री को सलाह देते रहेंगे, कैबिनेट को सलाह देते रहेंगे। हम पार्टी की सेवा कर रहे हैं, देश की सेवा कर रहे हैं। अब देखना यह है कि नरेंद्र मोदी और उनकी कैबिनेट कितनी तेजी के संग अपने वादों को पूरा करती है, लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि उसे वक्त से अपने वादे पूरे करने होंगे। आज क्रॉस फायर में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें SADHNA NEWS के साथ। नमस्कार।